नमस्कार, मैं रवीश कुमार। अरविंद केजरीवाल के मामले में भी गिरफ्तारी, जेल और बेल का खेल शुरू हो गया। प्रोसेस इज पनिशमेंट, प्रक्रिया ही सजा है। वही खेल जिसकी जाल से आज तक उमर ख़ालिद नहीं निकल सका। आज सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई होनी थी। केजरीवाल ने अपनी याचिका वापस ले ली। Justice M M Sundresh, justice Sanjiv Khanna और जस्टिस बेला त्रिवेदी की स्पेशल बेंच के सामने यह मामला आया था। केजरीवाल के वकील ईडी की कोर्ट के सामने अपनी याचिका पेश करेंगे। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के समय भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, पहले हाई कोर्ट जाइए, तो यह सब कारण रहा होगा। कानूनी प्रक्रियाओं के मामले में आप हमारा दूसरा वीडियो जरूर देखिए, क्या-क्या अपडेट होता है हम उसमें बताएंगे। लेकिन इस वीडियो में ईडी और उसके छापों और उसकी राजनीति के बारे में बात करना चाहते हैं। इन मामलों में अक्सर लोगों की राय पढ़ता रहता हूं। कई लोग भगवान को याद कर लेते हैं, वो इंसाफ कर देगा, मगर लोकतंत्र में इंसाफ संस्थाएं करती हैं, आप जनता की भागीदारी और चौकस निगाहों से होता है। भगवान कुछ नहीं करते हैं। रूस और चीन में भी भगवान होंगे, मगर वहां एक बार लोकतंत्र गया तो गया हमेशा के लिए। जब भरोसा हिलता है तो कब कौन सी ईंट कहां से खिसक जाएगी और इमारत धंस जाए पता भी नहीं चलता। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी भ्रष्टाचार से लड़ाई नहीं है, भ्रष्टाचार के नाम पर विपक्ष को खत्म कर देने की कोशिश है। अगर भ्रष्टाचार से लड़ाई होती तो आज चुनावी चंदे के बॉन्ड के मामले में छापे पड़ रहे होते, उन कंपनियों की जांच हो रही होती, बड़ी-बड़ी कंपनियों के सीईओ गिरफ्तार हो रहे होते, उनसे पूछा जा रहा होता कि ईडी के छापे के बाद भी उन्होंने कई सौ करोड़ का चुनावी चंदे का बॉन्ड खरीदा, इतना पैसा कहां से आया? इसका पूरा हिस्सा या बड़ा हिस्सा बीजेपी को दिया, क्या ये पैसा घूस के रूप में दिया गया? बीजेपी के भीतर छापा पड़ रहा होता और मोदी सरकार के मंत्री गिरफ्तार हो रहे होते, क्योंकि इससे तो ईडी की बची खुची विश्वसनीयता भी समाप्त हो जाती है। उसके छापे के बाद कोई कंपनी उसी पार्टी की सरकार को चंदा दे दे जिसके अफसरों ने छापे मारे हैं, तो कैसे नहीं संदेह होगा कि मुकदमे से बचने के लिए पैसा दिया होगा। इसी लेन देन के मजबूत आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी चंदे के कानून को खत्म कर दिया, अवैध और असंवैधानिक बताया। आगे बढ़ने से पहले हम ये उदाहरण आपके सामने रखना चाहते हैं ताकि उन लोगों को जवाब मिल सके जो ये कहते हुए नहीं थक रहे कि ईडी ने गिरफ्तार किया है, तो न्यायिक प्रक्रिया पर भरोसा करना चाहिए। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या आज की ईडी राजनीतिक मामलों में भरोसे के लायक है। जहानवी रेड्डी की यह खबर देख लीजिए, स्क्रॉल न्यूज मिनट में छपी है।
अरबिंदो फार्मा के मालिक पी शरद चंद्र रेड्डी इसी आबकारी नीति के मामले में सरकारी गवाह बन गए हैं, जिसमें केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है और मनीष सिसोदिया कई महीनों से जेल में हैं। इस आदमी को जब ईडी ने गिरफ्तार किया तो उसके पाँच दिनों के बाद पाँच करोड़ का चुनावी चंदे का बॉन्ड खरीदा और बीजेपी को दिया। इसी मामले में के कविता भी ईडी द्वारा गिरफ्तार कर ली गई हैं। के कविता विधान पार्षद हैं तेलंगाना में और पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी हैं। शरद चंद्र रेड्डी को 10 नवंबर 2022 को गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद इसकी कंपनी बीजेपी के लिए 5 करोड़ का बॉन्ड खरीदती है। इसके अलावा सरकारी गवाह बन जाने के बाद रेड्डी ने बीजेपी को 25 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। इस कंपनी ने कुल बावन करोड़ का बॉन्ड खरीदा, जिसमें से चौंतीस दशमलव पांच करोड़ बीजेपी को गया। कंपनी ने 15 करोड़ बीआरएस को भी दिया है। इन पर आरोप है कि इन लोगों ने विजय नायर के जरिए आम आदमी पार्टी को कथित रूप से 100 करोड़ की रिश्वत दी और इसका इस्तेमाल गोवा के चुनाव में हुआ। शरद चंद्र रेड्डी के अलावा दो अन्य सरकारी गवाह बन चुके हैं।
कहने का मतलब यह है, एक आरोप तो अरविंद केजरीवाल जी की आम आदमी पार्टी पे है कि मनी ट्रेल नहीं है, ईडी मनी ट्रेल नहीं दिखा पा रही कि पैसा आम आदमी पार्टी के पास आया। मनी ट्रेल तो भारतीय जनता पार्टी तक पहुंच रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मनी ट्रेल है, साबित है। अगर ईडी कहती है औरबिंदो फार्मा के शरत रेड्डी ने हवाला किया, पीएमएलए किया, मनी लॉन्ड्रिंग किया, तो उनका पैसा तो सीधा सीधा भारतीय जनता पार्टी के पास 30 करोड़ रुपए आया। प्रोसीड्स ऑफ क्राइम तो भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहा है, सबूतों के साथ जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आ गई ये बात, और आरोपी अरविंद केजरीवाल को बनाया जा रहा है। मनी ट्रेल भारतीय जनता पार्टी तक जा रही है। मैं नहीं जानता कि कोर्ट आज इन चीजों को देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं, मगर जनता ये सब देख रही है। ये चीजें सब पब्लिक डोमेन के अंदर है। मैं भारत की जनता से हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा और भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों को खास तौर पर निवेदन करूंगा, जो कल से अरविंद केजरीवाल को गाली दे रहे हैं, जो खुशियां मना रहे हैं, लड्डू बांट रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के कुछ समर्थक कि अरविंद केजरीवाल को जेल भेज दी। आप जरा ये भी देख लीजिए कि ये पैसा तो भारतीय जनता पार्टी की तिजोरी में आया है। आप ये नैतिकता का सवाल भारतीय जनता पार्टी से पूछ नहीं पाएंगे, मुझे मालूम है, मगर आप ये सोचिएगा मन में कि खुशियाँ तो आप अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की मना रहे हैं और पैसा भारतीय जनता पार्टी को मिला है। बहुत बहुत धन्यवाद।
दो साल से ईडी शराब के मामले में रिश्वत की जांच कर रही है। एक कंपनी उसके छापे के बाद पांच करोड़ का बॉन्ड खरीदकर बीजेपी को देती है, सरकारी गवाह बनकर 25 करोड़ का चंदा देती है। क्या ईडी को पता नहीं चला होगा? जब उसे 100 करोड़ की लेन देन का पता चल जाता है तो कंपनी बीजेपी को 34 करोड़ रुपए बॉन्ड के रूप में दे रही है, क्या पता नहीं चला होगा? अब इसी मामले में रिश्वत गया है या नहीं, व्यापक प्रश्न बन जाता है। लोग कह रहे हैं कि ईडी ने गिरफ्तार किया है, कानून पर भरोसा करना चाहिए। भरोसा करने के अलावा विकल्प क्या है? क्या केजरीवाल कानून पर भरोसा नहीं कर रहे? भरोसा तो किया ही जा रहा है। सवाल है कि क्या ईडी भरोसा हासिल कर पा रही है? उसके कितने ही ऐसे केस में कुछ भी नहीं निकला, सिवाय इसके कि कुछ लोगों को, खासकर विपक्ष के नेताओं को लंबे समय तक जेल में रहना पड़ा। इसलिए अगर यह भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई होती तो इसी बात को लेकर ईडी बीजेपी के दफ्तर में छापे मार रही होती कि जिस कंपनी पर वह मनी लॉन्ड्रिंग के तहत छापे मार रही है, वह कंपनी बीजेपी को 34 करोड़ रुपए कैसे दे रही है? कहीं कोई रिश्वत तो नहीं ले रहा है। कोई भी तटस्थ जांच एजेंसी इस सवाल को क्या छोड़ सकती थी? इसलिए अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी भारत के लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक संकेत है। बड़ी बात है, उनकी राजनीति से, उनके पूर्व बयानों से असहमत होने वाले नेताओं, सामाजिक कार्यकर्ताओं, लेखकों ने भी इस खतरे को समझा और केजरीवाल की गिरफ्तारी की निंदा की है। योगेंद्र यादव से लेकर प्रशांत भूषण तक ने इसकी निंदा की, जबकि दोनों केजरीवाल से घोर मतभेद रखते हैं। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने गिरफ्तारी की निंदा की है। शरद पवार ने निंदा की है और शिवसेना उद्धव की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी से लेकर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गिरफ्तारी को लेकर कड़े बयान जारी किए हैं। rahul gandhi ने ट्विटर पर बयान जारी करते हुए लिखा है, डरा हुआ तानाशाह एक मरा हुआ लोकतंत्र बनाना चाहता है। मीडिया समेत सभी संस्थाओं पर कब्जा, पार्टियों को तोड़ना, कंपनियों से हफ्ता वसूली, मुख्य विपक्षी दल का अकाउंट फ्रीज करना भी असुरी शक्ति के लिए कम था, तो अब चुने हुए मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारी भी आम बात हो गई है। इंडिया इसका मुंहतोड़ जवाब देगा। कई लोगों ने याद दिलाया कि congress के खिलाफ केजरीवाल ने कितने हमले किए, congress की सरकार चली गई, नरेंद्र modi देश की राजनीति में आ गए, उनके लिए रास्ता बन गया। तब जब केजरीवाल congress के खिलाफ हमले कर रहे थे, उस समय भारत का लोकतंत्र इस हाल में नहीं पहुंचा था जो आज है।
तब रामलीला में धरना दिया जा सकता था, नए लोग मिलकर नई पार्टी बना सकते थे और पुरानी पार्टी को चुनौती दे सकते थे। आज हालात अलग हैं। congress ने इसे सही पहचाना कि यह सवाल पुराने हिसाब का नहीं है। यह सवाल है भारत के लोकतंत्र के उस भविष्य का जिसके मैदान में विपक्ष की एंट्री कई तरीके से बंद कर दी जा रही है। राजनीतिक दल एक दूसरे से लड़ते हैं, विरोध करते हैं और कई बार हाथ भी मिलाते हैं, लेकिन सरकार अपनी छापा मशीन का इस्तेमाल कर उनकी गर्दन मरोड़ दे, जेब से पैसे निकाल ले, बिना हाथ पांव और पैसे के चुनाव के मैदान में जाने के लिए छोड़ दे, तब कोई भी विरोध, कोई भी बयान, यहां तक कि उसका कोई भी अपराध इस खतरे से बड़ा नहीं रह जाता है। संदीप दीक्षित अरविंद केजरीवाल के घोर आलोचक रहे हैं। उनकी मां शीला दीक्षित दिल्ली की मुख्यमंत्री थी। केजरीवाल ने उन्हें अपदस्थ किया, उनकी राजनीतिक जमीन को कमजोर कर दिया, दीक्षित की भी जमीन समाप्त हो गई। फिर भी संदीप दीक्षित इस वक्त लोकतंत्र के खतरे को, एक मुख्यमंत्री को इस तरह से गिरफ्तार किए जाने के सवाल को कहीं ज्यादा बड़ा मानते हैं। दरअसल यही लोकतंत्र का मूल्य है। पता चलता है कि संदीप दीक्षित के भीतर लोकतांत्रिक मूल्यों को लेकर कितनी स्पष्ट समझ है। संदीप दीक्षित व्यक्तिगत खुन्नस निकाल सकते थे, congress खुश भी हो सकती थी, मगर सबने लोकतंत्र के सवाल को सर्वोपरि माना और गिरफ्तारी की निंदा की। congress ने कानूनी मदद देने और साथ मिलकर लड़ने का वादा किया है। जबकि इन्हीं संदीप दीक्षित ने शराब घोटाले को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, केजरीवाल सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। congress ने एक नहीं कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बीजेपी उन सभी के हिस्से को लेकर वायरल कर रही है और सवाल पूछ रही है। जिस तरीके से और जिस समय केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है, congress जानती है कि यह घोटाले के लिए नहीं, लोकतंत्र का गला घोटने के लिए किया गया है। तो यह समझना जरूरी है कि केजरीवाल की गिरफ्तारी उस दुस्साहस का प्रदर्शन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को किसी बात से फर्क नहीं पड़ता। इससे भी नहीं पड़ता कि ईडी के छापे के बाद दूसरे दल के नेता बीजेपी में आ जाते हैं। इससे ईडी की विश्वसनीयता खराब होती है और अंत में उन पर सवाल उठते हैं, इसलिए उन्हें अपनी पार्टी में तो नहीं लेना चाहिए। प्रधानमंत्री modi को इससे भी फर्क नहीं पड़ता कि कई नेता तो ईडी का छापा पड़ेगा, इसी के डर से बीजेपी में आ जाते हैं। प्रधानमंत्री modi को इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता है कि चुनावी चंदे के बॉन्ड के मामले में साफ दिख रहा है कि ईडी का छापा पड़ा है, उसके बाद कंपनियां बीजेपी को चंदा दे रही हैं। एक दो करोड़ नहीं, एक लाख पचास हजार नहीं, कई सौ करोड़ रुपए का चंदा दे रही हैं। जिस ईडी ने गिरफ्तार किया है वह निष्पक्ष है, राजनीतिक नहीं है। यह वही कह सकता है जिसने कसम खा लिया है कि कुछ भी हो जाए हम गलत को गलत नहीं कहेंगे, भले ही भारत का लोकतंत्र समाप्त हो जाए। बीजेपी के कार्यकर्ता ऐसा कह सकते हैं क्योंकि वे अपनी पार्टी तो छोड़ेंगे नहीं, मगर बीजेपी के लिए कहने वाले सामाजिक कार्यकर्ता, बुद्धिजीवी और पत्रकार चालाक लोग हैं। वे इन कुतर्कों से बीजेपी में सेट होना चाहते हैं ताकि मलाई खा सकें। बीजेपी के कार्यकर्ताओं को ऐसे लोगों से सतर्क रहना चाहिए। कार्यकर्ता जानता है अगर राजनीति में police का इस्तेमाल बढ़ा, जांच एजेंसियों का इस्तेमाल बढ़ा तो राजनीति खत्म हो जाएगी। हो सकता है आज बीजेपी सुरक्षित है, लंबे समय तक सुरक्षित रहे, सत्ता में रहे, लेकिन जब मैदान में कोई विरोधी नहीं होगा, रूस जैसा भारत हो जाएगा, तब उन कार्यकर्ताओं को भी राजनीति में क्या मजा आएगा? यह सवाल बीजेपी और आरएसएस के कार्यकर्ताओं से पूछा जाना चाहिए कि क्या वे ऐसे बियाबान में राजनीति करना चाहते हैं जहां केवल रेत ही रेत नजर आए, कोई पेड़ नजर ना आए? क्या वे ऐसे नेता के पीछे खड़े होना चाहते हैं कि पूरी राजनीति का जहाज खाई में ले जाकर गिरा दिया जाए और खुद को कुर्सी पर अजर अमर घोषित कर दिया जाए? तब फिर उन्हें यह कहना छोड़ देना चाहिए बीजेपी के कार्यकर्ताओं को कि वे सत्ता के लिए राजनीति नहीं करते हैं। आज उनकी सरकार के दौर में भारत में लोकतंत्र के खत्म हो जाने और तानाशाही के नए रूप की स्थापना की बात हो रही है। कुछ नहीं तो वे तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि की हरकतों को देख लें। मंत्री को शपथ नहीं दिलाते, अपने से मंत्री को बर्खास्त कर देते हैं। कोर्ट फटकार रहा है मगर कोई सुधार नहीं हो रहा। बीजेपी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों को यह समझना होगा कि यह भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई नहीं है कि आप यह कहकर निकल जाएं कि सब तो करते हैं तो हम अपनी पार्टी को क्यों गलत कहें। यह लोकतंत्र को मिटा देने की जिद है, सनक है। या कोई भी करे, चाहे आपका सगा ही क्यों ना हो, आपका अपना नेता क्यों ना हो या विरोधी दल का नेता क्यों ना हो, आपको हमेशा हमेशा विरोध करना चाहिए। व्हाट्सएप ग्रुप के अंकिलों, इस देश को तुम इतना भी बर्बाद मत करो कि अंकिल कहलाने के लायक न रह जाओ। याद रखना इस बात को। modi सरकार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने केजरीवाल की गिरफ्तारी पर कहा है कि कर्मों का फल मिला है। कोरोना के समय इनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता तो ये मंत्रिमंडल से निकाले नहीं जाते। तबाही के दौर में आपको स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन का कौन सा कर्म यादगार लगता है? क्या उन्हें मंत्रिमंडल से हटाया जाना उनके किसी कर्मों की सजा थी या अकर्मों की सजा थी? इन्होंने ट्वीट में लिखा है कि जिस फरेबी ने दिल्ली की जनता की भावनाओं के साथ गंदा खेल खेला, आज उन्हें अपने कर्मों की सजा मिल रही है। हम सभी को देश की न्याय प्रणाली पर पूरा भरोसा है। भ्रष्टाचारियों की जगह सिर्फ और सिर्फ जेल में है।
आपको याद होगा कोविड के समय यही हर्षवर्धन थे जो रामदेव की एक फर्जी दवा कोरोनिल के लॉन्च में चले गए, जिसके खिलाफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने केस कर दिया। जिस दवा को भारत सरकार अपनी सूची में शामिल नहीं कर सकी, उस दवा को लॉन्च करने गए थे। ये उस हर्षवर्धन का कर्म था जो आज केजरीवाल को उनके कर्मों की याद दिला रहे हैं। और जिस रामदेव की दवा के लॉन्च के लिए गए थे, उस रामदेव को सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, हर्षवर्धन को देखना चाहिए। न्यायपालिका पर इतना विश्वास है हर्षवर्धन को, तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का रामदेव के मामले में जो फैसला आया है स्वागत करना चाहिए। कहना चाहिए कि रामदेव को नकली दावे नहीं करने चाहिए थे, रामदेव विश्वास पात्र नहीं है, उन्होंने लोगों को ठगा है, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें सही पकड़ा है। अब रामदेव ने बिना शर्त माफी मांगी है, कहा है दोबारा ऐसा काम नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 2 अप्रैल को उन्हें हाजिर होने के लिए कहा था। कोर्ट की अवमानना कर रहे थे, अब जाकर माफी मांग रहे हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन केजरीवाल के सामने दिल्ली की जनता का विश्वास हासिल नहीं कर सके। अब तो उनका टिकट भी कट गया है। अरविंद केजरीवाल ने लोकतंत्र के मैदान में बीजेपी को 3 बार हराया है। 2015 से 2024 आ गया, केजरीवाल का विकल्प बीजेपी को नजर नहीं आता है। लेकिन इसके लिए केजरीवाल ने किसी बीजेपी वाले के घर पर बुलडोजर नहीं चलवाया, किसी को जेल नहीं भिजवाया, चुनाव के मैदान में लड़ा। कई बार उनकी ही राजनीति और उनके ही तरीके से लड़ने में समझौता करते हुए भी नजर आए, मगर किसी की गर्दन पर हाथ रखकर राजनीति नहीं की। इतना सा फर्क समझ जाएंगे तो दिख जाएगा कि जेल भेजकर बीजेपी क्या हासिल करना चाहती है।
तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
2 साल से यह पार्टी और इसके नेता जांच एजेंसियों की निगाह में हैं, बल्कि याद कीजिए तो जब से सरकार बनी है तब से हैं। कितने छापे बढ़े, कितने मामले दर्ज हो गए, लेकिन विधानसभा में बीजेपी केजरीवाल को नहीं हरा सकी, यह भी सच है।
हम लोग एक एक दिल्ली वाले के,
नरेंद्र modi की लहर का हर दौर गुजर गया, 10 साल गुजर गया, मगर वे इसी दिल्ली की जनता का विश्वास हासिल नहीं कर पाए।
दिल्ली के एक एक परिवार की जिंदगी में खुशहाली ला सकें, एक एक दिल्ली वाले की जिंदगी में थोड़ी सी राहत ला सकें।
दिल्ली को जी ट्वेंटी के पोस्टरों से भर दिया गया, फिर भी वे केजरीवाल का राजनीतिक विकल्प नहीं खोज सके, ना खुद बन पाए।
पिछले पांच साल में हम लोगों की यही कोशिश रही है।
दिल्ली सरकार के विधायकों पर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का लंबा मामला चला। फर्जी मामले में न्यायपालिका का समय बर्बाद किया गया। हर दिन गोदी मीडिया चलाता था। अब इतने विधायकों की सदस्यता समाप्त होने वाली है, केजरीवाल की सरकार गिरने वाली है। 2 साल पहले आतिशी सिंह ने बताया कि केजरीवाल के विधायकों के खिलाफ 150 से अधिक मुकदमे दर्ज हुए, 42 विधायकों को जेल भेजा गया, बरी हुए। इस तरह का हमला इस राजनीतिक पार्टी ने झेला है। कोई ऐसा समय नहीं होता जब यह पार्टी केंद्रीय एजेंसियों से घिरी नहीं होती है।
मौजूदा शराब नीति का मामला 2022 से चल रहा है। कायदे से जांच पूरी हो जानी चाहिए थी, मगर अभी छापा और गिरफ्तारी का दौर ही चल रहा है। आप याद कीजिए, हरियाणा में दुष्यंत चौटाला आबकारी मंत्री थे। कोविड के दौरान अवैध शराब की बिक्री को लेकर एसआईटी बिठाई गई। तत्कालीन मुख्यमंत्री खट्टर कहते रहे कि कार्रवाई की जाएगी, लेकिन हरियाणा में अवैध शराब की बिक्री का इतना बड़ा मामला आया, क्या आपने कभी ईडी के जरिए किसी को गिरफ्तार होते देखा है या सुना है?
जिस तरह से आज अदालत के अंदर मामला विचाराधीन होने के बावजूद आनन फानन में, रात के अंधेरे में देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एजेंसियों को भेज करके देश की राजधानी के चुने हुए प्रचंड बहुमत के मुख्यमंत्री को सरेआम गिरफ्तार किया है, वो आज देश के लिए एक कलंक है। लोकतंत्र की आज सरेआम हत्या हुई है और देश के अंदर इस बात का ऐलान हुआ है कि अब इस देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी और उसकी सरकार के खिलाफ अगर कोई बोलने की जुर्रत करेगा तो उसे किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा, उसे गिरफ्तार किया जाएगा।
अरविंद केजरीवाल पहले मुख्यमंत्री नहीं हैं जिन्हें पद पर रहते हुए गिरफ्तार किया गया। यह तकनीकी रूप से सही हो सकता है, मगर झारखंड के हेमंत सोरेन को नहीं भूलना चाहिए। सिर्फ इसलिए नहीं कि रांची दिल्ली से दूर है। हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दिया, फिर उनकी गिरफ्तारी हुई, लेकिन इस बारीक तकनीकी अंतर का कोई मतलब नहीं। इसी सोमवार को ईडी ने के कविता के मामले में रिमांड एप्लीकेशन जारी की, उसमें केजरीवाल का नाम था। 18 मार्च को पहली बार ईडी ने कहा कि केजरीवाल भी षड्यंत्र में शामिल है, लेकिन live लॉ से हमें एक और जानकारी मिलती है। 22 मार्च को जब हाईकोर्ट में बहस हुई, तब ईडी की ओर से एएसजी एसवी रवि ने कहा, हमने कब कहा है कि गिरफ्तार करेंगे, हम पूछताछ के लिए बुला रहे हैं, गिरफ्तार हो भी सकते हैं और नहीं भी, अभी तो उनका नाम एफआईआर में भी नहीं है। इसी आधार पर ईडी की तरफ से कहा जा रहा था कि याचिका नहीं सुनी जानी चाहिए, क्योंकि इस मामले में केजरीवाल का कोई लेना देना नहीं, लोकस स्टैंडाई नहीं, वो एफआईआर में नामजद नहीं है। और वकील के इस बयान के कुछ घंटे के बाद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया जाता है। जिस व्यक्ति का नाम एफआईआर तक में ना हो वह कुछ घंटे बाद अरेस्ट होता है, दो साल से चल रहे केस में। और कहा जा रहा है न्यायिक प्रक्रिया पर भरोसा कीजिए, ईडी ने गलत नहीं किया होगा, कम से कम भ्रष्टाचार तो अभी साबित नहीं हुआ है, तो कैसे उन्हें भ्रष्टाचारी कह दिया जा रहा है।
केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है ताकि वे चुनाव प्रचार में हिस्सा ना ले सकें और उनकी गैर हाजिरी में आम आदमी पार्टी का ध्यान चुनाव से हट जाए, कार्यकर्ता बिखर जाएं। यह केवल केजरीवाल समर्थक दलों के आरोप नहीं हैं, लेकिन कई परिस्थितियां बताती हैं कि ईडी का राजनीतिक इस्तेमाल हो रहा है। अगर नहीं होता तो ईडी के छापे के बाद कोई बीजेपी में क्यों जाता और बीजेपी उसे अपनी पार्टी में क्यों लेती। जल्दी से आप हिंदुस्तान टाइम्स की यह रिपोर्ट देख लीजिए। एनसीपी के अजित पवार, छगन भुजबल, हसन मुशर्रफ और दिलीप वालसे पाटिल पर जांच चलाई गई। ये सब एनसीपी से अलग होकर अब अजित पवार एनसीपी में हैं। इनके अलावा धनंजय मुंडे पर भी जांच चली। मुंडे फिलहाल राज्य में कृषि मंत्री हैं, शिंदे गुट में शामिल हैं, पहले भाजपा में थे। शिवसेना में रविंद्र वायकर, प्रताप सरनाइक, अर्जुन खोटकर, आनंदराव अदसुल, भावना गवली, यशवंत जाधव पर जांच हुई। ये सब भी अलग हो गए और शिंदे गुट में शामिल हो गए। एनसीपी शरद पवार के नेता रोहित पवार, जो अजित पवार के गुट में शामिल नहीं हुए, उन पर अभी भी कार्रवाई चल रही है। 9 मार्च को ईडी ने उनकी 50 करोड़ की संपत्ति जब्त कर ली। राजन साल्वी उद्धव ठाकरे के विश्वास पात्र रहे हैं। एंटी करप्शन ब्यूरो ने इनके खिलाफ इस साल कार्रवाई शुरू की। पिछले डेढ़ साल में इन पर कई बार छापे पड़े। साल्वी ने कहा कि एसीबी ने इसलिए प्रताड़ित किया क्योंकि उन्होंने शिंदे गुट में शामिल होने से मना कर दिया। संजय राउत भी 100 दिन जेल रह चुके हैं। तो ईडी की कसम खाने वाले बीजेपी से इतना पूछ लें कि उसे ईडी की कार्रवाई में विश्वास है कि नहीं। अगर विश्वास है तो जिस नेता के यहां ईडी ने छापे मारे हैं उसे अपनी पार्टी में क्यों ले लिया जाता है? जिस कंपनी में ईडी ने छापे मारे उससे चंदा क्यों ले लेती है बीजेपी? लॉटरी किंग की कंपनी से कई सौ करोड़ रुपए क्यों लिए? एक दर्जन से ज्यादा ऐसी कंपनियां हैं जिनके यहां छापे पड़े हैं और उसके कुछ समय बाद उन्होंने चुनावी चंदे का बॉन्ड खरीदा। पैसा बीजेपी को भी गया है। ईडी का छापा पड़ता है तो कंपनी का पैसा गंगा जल, और केजरीवाल के यहां छापा पड़ा, हेमंत सोरेन के यहां छापा पड़ा तो उनकी जगह जेल में। बीजेपी के इस तर्क से उसके अपने कार्यकर्ता और समर्थक भी सहमत नहीं हो सकते हैं। दीप्तिमन तिवारी की पुरानी रिपोर्ट थी कि 2014 से 22 के बीच जितने भी राजनीतिक व्यक्तियों पर ईडी द्वारा कार्रवाई की गई, उनमें से पंचानवे प्रतिशत विपक्ष से थे। कुल 121 प्रमुख नेताओं पर ईडी ने किसी प्रकार की कार्रवाई की, इनमें 115 विपक्ष के थे। यूपीए से तुलना कीजिए तो 26 नेताओं के खिलाफ ईडी की कार्रवाई हुई और इनमें से 14 विपक्ष से थे, यानी चौवन प्रतिशत। 2022 के बाद से विपक्षी नेताओं के खिलाफ ईडी की कार्रवाई में इजाफा ही हुआ है। मार्च 2023 में मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हुए, अक्टूबर 2023 में संजय सिंह, हेमंत सोरेन जनवरी 2024 में गिरफ्तार हुए। के कविता दिल्ली आबकारी नीति मामले में आरोपी हैं, गिरफ्तार हो चुकी हैं।
2014 के बाद modi राज में जांच एजेंसियों की विश्वसनीयता को आप देखिए तो सही, तो आपके सामने पूरी तस्वीर साफ हो जाएगी। तब आप नहीं कहेंगे कि ईडी जिसे चाहे उठाकर ले जाए, मनगढ़ंत आरोप पत्र बना दे और पांच साल के लिए जेल में ठूंस दे। ज्यादा दिन नहीं हुए हैं, इसी ईडी ने कर्नाटका के उप मुख्यमंत्री डी के शिवकुमार के यहां छापे मारे, मनी लॉन्ड्रिंग का केस हुआ और एक महीना जेल में रहे। सुप्रीम कोर्ट ने वो केस रद्द कर दिया है और डी के शिवकुमार को बरी किया है। क्या इसके लिए ईडी के किसी अफसर को सजा मिली? नहीं मिली।
भारत के लोकतंत्र के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को केंद्र सरकार द्वारा गिरफ्तार किया गया है। ये भारत के लोकतंत्र के इतिहास में पहली बार हुआ है कि लोकसभा की चुनाव की घोषणा के बाद एक नेशनल पार्टी के नेशनल कन्वीनर को गिरफ्तार किया गया है। ये बिल्कुल साफ है कि अरविंद केजरीवाल जी की गिरफ्तारी भारतीय जनता पार्टी की एक राजनीतिक साजिश है। ईडी का उपयोग करके एक विपक्षी दल के राष्ट्रीय नेता को गिरफ्तार करना एक ऐसे केस में जिसमें दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी एक रुपए की भी recovery of proceeds of crime नहीं हुई है, एक ऐसे केस में गिरफ्तार करना जहां पर आज तक ईडी कोर्ट्स के सामने कोई भी सबूत नहीं रख पाई है, सिर्फ और सिर्फ ये दिखाता है कि ये भारतीय जनता पार्टी का डर है।
मनी लॉन्ड्रिंग खतरनाक होता जा रहा है। इसके प्रावधानों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। एक बार कोर्ट ने सही करार दे दिया। रिटायरमेंट से दो दिन पहले जस्टिस खानविलकर ने फैसला दिया था कि ईडी गिरफ्तारी से पहले एफआईआर की कॉपी नहीं दिखाएगी, अनिवार्य नहीं है, जिसे ईडी की शब्दावली में ईसीआईआर कहते हैं। तत्कालीन जस्टिस रमना ने इस फैसले की समीक्षा के आदेश दे दिए। जस्टिस खानविलकर को रिटायरमेंट के बाद लोकपाल बना दिया गया और अब लोकपाल ने तृणमूल सांसद महुआ मोइत्रा के खिलाफ रिश्वत के बदले सवाल पूछने के मामले में एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए। CBI ने एफआईआर दर्ज कर दिया है। तो ये लिंक समझिए। आज भरी अदालत में कपिल सिब्बल ने जो कह दिया वो याद रखिए। सिब्बल ने कहा कि जब इस अदालत का इतिहास लिखा जाएगा यह दौर स्वर्ण काल नहीं कहलाएगा। कितनी बड़ी बात सिब्बल ने अदालत के सामने कह दी।
जिन लोगों को लग रहा है कि हर कोई इस दौर में चुप है, वो गलत हैं। कपिल सिब्बल जैसे लोग जोखिम उठा रहे हैं, भरी अदालत में उस सच को बयान कर रहे हैं जो सबको दिख रहा है। सिब्बल बीआरएस की नेता के कविता की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे थे, ईडी ने उन्हें गिरफ्तार किया है। कपिल सिब्बल उनके वकील हैं। बेंच ने जब मामले को ट्रायल कोर्ट में भेज दिया तब सिब्बल ने यह टिप्पणी कर दी। जिस तरह जांच एजेंसियों का इस्तेमाल विपक्षी दलों के खिलाफ हो रहा है, एक ही रास्ता है कि चुनाव आयोग इसे चुनाव तक के लिए कम से कम रोक दे। दो साल से इस एजेंसी से शराब के मामले में जांच पूरी नहीं हुई। क्या अनंत काल तक के लिए नेता जेल में रहेंगे? मनीष सिसोदिया को कितने समय से जेल में बंद रखा गया है? क्या वही हाल केजरीवाल का भी किया जाने वाला है? लगता तो ऐसा ही है। इसी 20 मार्च को सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने ईडी को फटकार लगाई, कहा कि बार-बार पूरक चार्जशीट दायर कर जमानत को रोकने की यह कोशिश अच्छी नहीं है। ईडी अनिश्चित काल तक के लिए जांच करती रहती है और बिना सुनवाई के ही आरोपी को जेल में रखने की परिपाटी अपनाई जा रही है। इस पर तो आप ध्यान दें, यह कोर्ट ने कहा है। उसी ईडी के बारे में जिसकी गिरफ्तारी पर लेक्चर दिया जा रहा है कि ईडी एक निष्पक्ष संस्था है, उस पर भरोसा रखना चाहिए। इसलिए केजरीवाल की गिरफ्तारी भ्रष्टाचार की लड़ाई नहीं है, यह लड़ाई है ही नहीं। इसके पीछे आप कानून और उसके तहत किया जाने वाला अपराध मत देखिए, बल्कि अपराध के नाम पर लोकतंत्र का गला घोटने का अपराध देखिए, दिख जाएगा। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।